दोस्तों घर की कंस्ट्रक्शन करवा रहे हो तो ये वीडियो ज़रूर देख लेना, क्योंकि इस वीडियो के बाद आप गारंटी है आप एक अच्छा घर बना सकते हो, क्योंकि काफ़ी चीज़ें होती हैं जो ध्यान देनी होती हैं और कुछ ऐसे ही पच्चीस स्टेप मैं आज बताने वाला हूं जिनके द्वारा आप घर बना सकते हो। मतलब ये पच्चीस स्टेप आपको फॉलो करने हैं और यही स्टेप होते हैं मोस्टली जो भी कंस्ट्रक्शन होती है। तो ये स्टेप अगर आप अच्छे से फॉलो करते हो, आप घर की कंस्ट्रक्शन में कुछ पैसे भी बचा लोगे और आपका घर एकदम परफेक्ट बनता है। ये वीडियो वो आदमी भी देख सकता है जिनको नॉलेज नहीं है घर की कंस्ट्रक्शन में, और कॉपी पेन लो और बैठ जाओ, थोड़ा सा टाइम आपका मैं लूंगा, लेकिन इस वीडियो के बाद आपको आइडिया लग जाएगा कि घर को बनाते टाइम आपको क्या क्या चीज़ें ध्यान देनी है और क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं। सिर्फ पच्चीस बातें पच्चीस स्टेप मैं आपको बताने वाला हूं। तो स्टार्ट करता हूं, लेकिन उससे पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा लो। तो ये स्टेप वन है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और आपको चूज़ करने में सबसे पहला स्टेप क्या लेना है, आपको आपको सबसे पहले डिसाइड करना है कि आपको लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर बनाना है कि फ्रेम स्ट्रक्चर। दोनों में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। जो लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर रहता है सिर्फ उसमें क्या होता है, प्लिंथ बीम हो गया, ब्रिक वर्क किया, दीवारें चढ़ाई और स्लैब डाल दी, ये हमारा बेसिक लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर हो गया। और फ्रेम स्ट्रक्चर क्या हो गया, अब हमने फुटिंग करना है, फिर कॉलम करना है, फिर बीम, ब्रिक वर्क, स्लैब, काफ़ी चीज़ें होती हैं। मतलब कॉलम को डिज़ाइन किया जाता है, फुटिंग को डिज़ाइन किया जाता है। और हम बात करें दोनों में से बेटर कौन सा है लोड बेयरिंग और फ्रेम स्ट्रक्चर में से, तो हमारा जो फ्रेम स्ट्रक्चर होता है वो बेटर है। उसमें खर्चा थोड़ा ज़्यादा आता है as compare to load bearing, लेकिन वो बेटर है। इस समय जो इन्वायरमेंट है उसमें हमें फ्रेम स्ट्रक्चर ही बनाना चाहिए। पहले तो हम होता था कि दो से तीन स्टोरी क्या करते थे, लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर बना दिया जाता था, मतलब प्लिंथ बीम डाल के, दीवारें डाल के, स्लैब, फिर दूसरी स्टोरी, तीसरी स्टोरी। लेकिन इस समय अगर हम फॉलो करते हैं कि हमें इस समय दोबारा से लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर बनाना है, सस्ता वो पड़ता है लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा रिस्की हो जाता है जिस हिसाब से अभी तक आगे इन्वायरमेंट है। ये हो गया पहला स्टेप, हमने चूज कर लिया कि हमें फ्रेम स्ट्रक्चर बनाना है। दूसरा स्टेप हमेशा क्या होता है, दूसरा स्टेप होता है ड्राइंग का, कि जो ड्राइंग है वो हमें मस्ट बनवानी चाहिए, क्योंकि हमें अभी हो गया क्या गया कि सिविल इंजीनियर भी ड्राइंग बना के दे रहे हैं, आर्किटेक्ट भी ड्राइंग बना के दे रहे हैं, तो हमें ड्राइंग मस्ट बनानी है। और चार से छः रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से उसमें खर्चा आता है। बाकी हम बात करें ड्राइंग के दौरान हमें उसे म्यूनसिपल से पास करवाना पड़ता है, जेके डेवलपमेंट अथॉरिटी या कोई, अगर मैं जम्मू कश्मीर से हूँ जैसे, हर स्टेट का अलग अलग होता है। ये आप आर्किटेक्ट को बस आपको हायर करना है। जब आर्किटेक्ट को आप हायर करोगे तो उसमें देखना है कि उसका एक्सपीरियंस कितना है, और अगर हम बात करें कोई भी कंफ्यूजन है उसके ऊपर आपसे उससे मतलब आर्किटेक्ट से बात करनी है, फिर ही क्लियर आउट करके आपको ड्राइंग बनानी है, क्योंकि कंस्ट्रक्शन आप एक बार करवाने वाले हो तो ये चीज़ें ध्यान देनी होती है। क्योंकि जो आर्किटेक्ट होगा अगर उसको नॉलेज होगा तो वो जो बिल्डिंग बाय लॉज होते हैं, बिल्डिंग बाय लॉज क्या होता है कि घर के साइड पे जगह कितनी छोड़नी है, सेटबैक कितना रहेगा, काफ़ी चीज़ें होती हैं, लॉज होते हैं, ये आर्किटेक्ट इंजीनियर को पता होगा, उसको फॉलो करने दो। बाकी वास्तु के हिसाब से घर बनाना है, और अगर मैं बात करूं, अगर आप चाहते हो कि घर में ज़्यादा खर्चा ना हो, ज़्यादा कॉस्ट उसकी इंक्रीज़ नहीं करनी है, तो जो एलिवेशंस होंगी वो कम करवाइए, सिंपल डिज़ाइन रहेगा, घर का खर्चा उतना ज़्यादा कम होता है। दो स्टेप हो गए। तीसरा स्टेप जो हमारा रहता है वो रहता है हमारा कॉन्ट्रैक्टर हायर करने का। मतलब हमें लेबर कॉन्ट्रैक्टर हायर करें या मटेरियल कॉन्ट्रैक्टर हायर करें। तो सबसे पहले मैं बता दूं लेबर कॉन्ट्रैक्टर हायर करने का क्या होता है। लेबर कॉन्ट्रैक्टर में होता है सिर्फ जो कॉन्ट्रैक्टर हायर करोगे वो लेबर लेके आएगा, मटेरियल आप उसको प्रोवाइड करवाओगे और वो घर की कंस्ट्रक्शन करवाएगा। और इंडिया में अभी दो सौ चालीस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से चल रहा है। और अगर हम बात करते हैं मटीरियल कॉन्ट्रैक्टर हायर करने का, तो मटेरियल कॉन्ट्रैक्टर हायर करने में क्या होता है, उसमें हमारा मटीरियल भी कॉन्ट्रैक्टर का होता है और लेबर भी कॉन्ट्रैक्टर की और शटरिंग भी कॉन्ट्रैक्टर की। तो इसमें दोनों में आपको चूज़ करना है कि लेबर सही है मटेरियल कॉन्ट्रैक्टर। देखो लेबर कॉन्ट्रैक्टर वहाँ तक सही है जहाँ आपको नॉलेज है घर की कंस्ट्रक्शन का कि आपको मटेरियल कहाँ कहाँ से मिलेगा, अच्छा क्या चीज़ें हैं, तो ठीक है। अगर आपके पास टाइम नहीं है, कुछ नहीं है, तो आप क्या कर सकते हो, मटेरियल कॉन्ट्रैक्टर हायर कर सकते हो। और जो नॉर्मल रेट चल रहा है बारह सौ से तेरह सौ चौदह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से चल रहा है, तो वो होता है। और इस चीज़ को हमेशा वाइजली चूज़ करना है आपको कि आपको लेबर कॉन्ट्रैक्टर हायर करना है या मटेरियल कॉन्ट्रैक्टर, क्योंकि इसमें भी काफ़ी चीज़ें होती है। मटेरियल कॉन्ट्रैक्टर करने हायर करने जा रहे हो अगर, तो उसमें सुपरविजन आपको अच्छी हमेशा रखनी है। जो भी स्टेप मैं बता रहा हूँ इन पर ब्रीफली एक एक वीडियो हमारे चैनल पे पहले से बनी हुई है, लेकिन आज मैं पच्चीस स्टेप आपको बताने वाला हूँ। तीन स्टेप हमारे हो गए, फिर हमारा आता है क्या, चौथा स्टेप। चौथा स्टेप क्या होता है हमारा, चौथा स्टेप है मटीरियल का बाय, मटेरियल खरीदना। मटेरियल का नॉलेज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मटेरियल अगर आप घर की कंस्ट्रक्शन में अच्छा लगाओगे तो घर की स्ट्रेंथ भी बनती है, उसकी लाइफ भी होती है। सबसे पहली चीज़ है मटेरियल में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है हमारा स्टील, जो सरिया हम यूज़ करने वाले हैं, क्योंकि हमारा फुटिंग में, बीम में, कॉलम में, स्लैब में, हर जगह सरिया जाएगा और वो अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। आपको ऐसे तो जैसे हमने दूसरे स्टेप में इंजीनियर या आर्किटेक्ट हायर किया था वो आपको सब नॉलेज देगा, लेकिन मैं सब चीज़ें आपको बता रहा हूँ। अगर वो भी चीज़ें बता रहे हैं तो आपको चीज़ें पता होनी चाहिए, तो आप वो अच्छे से कर सकते हो। स्टील ग्रेड देखो कौन सा स्टील ग्रेड आपको यूज़ करना है। देखो इसमें दो टाइप के सरिये आते हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी स्टील। प्राइमरी होता है मतलब स्क्रैप वगैरह से बनता है, सेकेंडरी हो गया जो प्योर रहेगा। मतलब इसमें डिफ्रेंशिएट करना आपको आना चाहिए। आपको कंपनीज काफ़ी ज़्यादा मिलेंगी, टाटा हो गई, जिंदल हो गया, सेल हो गया, विजैक हो गई, काफ़ी कंपनीज है जो इस समय मार्केट में है। तो आपको वाइजली यूज़ करना है, चूज़ करना है कि कौन सा सरिया हमें, कौन सा ग्रेड आपको कहाँ कहाँ यूज़ करना है, ये आपको एक इंजीनियर से पूछ लेना है या आर्किटेक्ट से क्लियर आउट कर लेना है। दूसरा मटेरियल रहता है रिवर सैंड। आपको जो सैंड यूज़ करनी है तो मैं प्रेफर करूंगा रिवर सैंड आपके एरिया में है तो रिवर सैंड यूज़ करिए। बाकी जो क्रश्ड सैंड रहती है, एम सैंड, वो भी यूज़ कर सकते हो। इस पर भी आपको एक अच्छा सा देख के फिर चूज़ करना है। फिर ब्रिक आ गई, ब्रिक में भी आप पे छोड़ा जाता है कि आपको कौन सी ब्रिक यूज़ करनी है। बाकी आपका जो आर्किटेक्ट इंजीनियर होगा आप उनसे पूछ सकते हो कि हमें फ्लाई ऐश ब्रिक यूज़ करनी चाहिए, रेड ब्रिक या ए सी सी ब्लॉक्स जो रहते हैं वो यूज़ करने चाहिए। और मैं आपको क्लियर कर दूं, जो भी पच्चीस स्टेप मैं आपको बता रहा हूं, ये वीडियो के बाद आप सर्च करिए हमारे यूट्यूब चैनल पे, वो ब्रीफली उस पर तीन तीन चार चार वीडियोस आपको मिल जाएंगी। तो ब्रिक भी आपको अच्छे से यूज़ करनी है, क्योंकि भले आप लोड बेरिंग स्ट्रक्चर बना रहे हो या फ्रेम स्ट्रक्चर बना रहे हो, तो आपको ब्रिक वाइजली चूज़ करनी है। फिर हम बात करते हैं एग्रीगेट, जो रिवर जो रिवर का एग्रीगेट होता है वो आपको चूज़ करना चाहिए, या क्रश्ड एग्रीगेट जो मतलब पत्थरों से बना होता है, लेकिन उसमें कुछ चीज़ें ध्यान देनी है, उनकी शेप के बारे में, पानी सोखने की क्षमता, ये सब चीज़ें चेक करके ही आपको लेनी है। फिर सीमेंट जो हमारा बहुत इंपॉर्टेंट मटेरियल होता है वो कौन सा यूज़ करना है, तो उसमें आप ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट कर सकते हो यूज़, या P P C Portland pozzolana cement use कर सकते हो। दोनों में काफ़ी डिफरेंस होता है, इसका डिफरेंस पता करके ही आपको यूज़ करना है, या आप इंजीनियर को पूछ सकते हो। अगर हम बात करें ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट जो है forty five three forty three grade जो है, तो आप स्टेयर्स में, बीम में, कॉलम में, स्लैब में यूज़ कर सकते हो। लेकिन अगर प्लास्टर और आपको ब्रिक वर्क करना है तो उसमें पी पी सी यूज़ करिए, पोर्टलैंड पोज़ोलाना सीमेंट यूज़ करिए, तो वो भी काफ़ी अच्छा सीमेंट होता है। और एक चीज़ मैं बता दूं, अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में सीमेंट लेना होता है तो आप wholesale graded non graded cement एक होता है, इस पर वीडियोस भी है हमारे चैनल पे, वो पता कर लेना, क्योंकि अगर क्वांटिटी ज़्यादा हो तो आपको, अगर एग्जांपल लेता हूँ, थाउजेंड बैग सीमेंट आपको लेने हो तो वो आपको फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट सस्ते मिल सकते हैं। कुछ चीज़ें होती हैं चेक करनी होती हैं। नेक्स्ट मटेरियल जो है वाटर प्रूफिंग के केमिकल्स जो हैं, या शटरिंग मटेरियल हायर करना है, ये सब चीज़ें आपको ध्यान रख के ही करना है। तो हमारे हो गए चार स्टेप। अभी हम बढ़ते हैं अपने पांचवें स्टेप की तरफ। तो पांचवा स्टेप हमारा होता है एक्सकवेशन, मतलब हमारा सब कुछ डिसाइड हो गया, अभी हमने करनी है खुदाई। तो खुदाई में क्या होता है, सबसे पहले जो आपने प्लान जिससे बनवाया, ड्राइंग जिससे बनाया, वो आपका मार्किंग कराएगा। मतलब जहाँ जहाँ फुटिंग आनी है, यहाँ फुटिंग आएगी, यहाँ फुटिंग आएगा, यहाँ कॉलम आएगा, यहाँ आपका वाटर मतलब टैंक होगा, यहाँ पे सीवे टैंक होगा, वो सब डिसाइड मार्किंग करके चला जाएगा civil engineer. और आपको एक चीज़ मैं क्लियर कर दूँ, जो प्लान के टाइम मैंने बताया नहीं, जब प्लान आप किसी से बनाने जाओगे तो उससे बात कर लेनी है कि आपकी प्लान जब हमारी कंस्ट्रक्शन हो रही होगी उसमें कितनी विजिट्स रहेंगी, क्योंकि आ, कुछ आर्किटेक्ट इंजीनियर क्या करते हैं, पहले बात नहीं करते हैं कि हमारी इतनी विजिट रहेंगी, इतने बार हम आएंगे, तो लेकिन फिर उसके बाद चार्जिंग करते हैं पाँच सौ रुपया पर विजिट या हज़ार रुपये विजिट। तो पहले ही क्लियर कर लेना है सब कुछ चीज़ें, ठीक है। हम एक्सकवेशन पे बात कर रहे थे, तो मार्किंग हमारी civil इंजीनियर द्वारा कर, कर दी जाती है। उसकी डेप्थ कितनी होगी फुटिंग की, पाँच फुट, चार फुट, तीन फुट, वो इंजीनियर डिसाइड करेंगे। आपकी मिट्टी देख के, आपका बिल्डिंग का स्ट्रक्चर देख के, वो सब चीज़ें वो डिसाइड करते हैं। उसकी डेप्थ कितनी, गहराई कितनी होगी, साइज़ कितना होगा, ये civil इंजीनियर प्लान में बता देगा।
फिर दूसरी चीज़ इसमें एक्सकेवेशन में आती है, आपको खुदाई कैसे करनी है, मैनुअल आप खुदाई उसकी करोगे या जे सी बी की हेल्प से करोगे, तो ये चीज़ें भी चेक होती हैं। तो मैनुअली करोगे उसमें कई जगह मैनुअली सही रहता है, कई जगह जे सी बी के से, क्योंकि जे सी बी से करवाओगे वो घंटे के हिसाब से हज़ार रुपये घंटा या आठ सौ रुपये घंटा लेगी, तो उसमें वो काफ़ी एक्सकेवेशन कर जाती है। और जब फुटिंग की एक्सकेवेशन करवाओ हमेशा ध्यान रखना कि जो आपका वाटर टैंक होगा या सीवर टैंक होगा उसकी एक्सकेवेशन भी लमसम करवा के आप छोड़ दो तो अब आपको सस्ता पड़ेगा। और जब भी सीवेज में टैंक या वाटर टैंक बनाओगे उसको अंदर से प्लास्टर वाटर प्रूफिंग कर लेना, क्योंकि लीकेज के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। ये टिप आ गई, ठीक है। पांच स्टेप हो गए। छठवां स्टेप होता है हमारा, जब एक बार एक्सकेवेशन या खुदाई हो जाती है उसके बाद हमारा काम होता है किस चीज़ का, फुटिंग का बेस बनाने का। ये सिक्स्थ स्टेप होता है हमारी कंस्ट्रक्शन का, जिसमें हम पी सी सी करते हैं या रबल सोलिंग करते हैं। दोनों में से आप चूज़ कर सकते हो। कई जगह पी सी सी की जाता है, इवन राजस्थान वगैरह में ग्रेनाइट वगैरह ज़्यादा होता है तो वहाँ पे मार्बल या ग्रेनाइट नीचे फुटिंग में यूज़ किया जाता है। तो ये मेरे ख्याल में आप पी सी सी के साथ जा सकते हो। पी सी सी क्या हो गया, प्लेन सीमेंट कंक्रीट, जिसमें एम ग्रेड एम टेन या M seven point grade use किया जाता है, कंक्रीट यूज़ किया जाता है। और पी सी सी की ध्यान क्या देना है, थिकनेस उसकी ध्यान देनी है आपको, मिनिमम पचहत्तर एम एम आपको या तीन इंच थिकनेस उसकी रखनी रखनी है और उसकी क्यूरिंग आपको करनी करनी है। मिनिमम छः से सात दिन आपको उसकी तराई करनी है, उसके बाद करनी है। रबल सोलिंग क्या होगी, जिसमें क्या जाता है, बड़े बड़े पत्थर जो होते हैं उनको रख दिया जाता है, उसके बाद उसके ऊपर फुटिंग या सरिया बांध दिया जाता है और पी सी सी हमारा एक सरफेस बना दिया अच्छा जाता है जिसके ऊपर हम सरिया बांध सकते हैं। छः स्टेप हो गए। सातवां स्टेप हमारा रहता है फुटिंग का, जब स्टील बांधा जाता है तो फुटिंग का स्टील बांधने में क्या क्या होता है अगर हम बात करें, सबसे पहले जहां पी सी सी की होती है, हमारे पी सी सी इसलिए किया जाता है कि सरफेस को प्लेन किया जाता है। जैसे सरफेस को प्लेन किया जाता है उस पर मार्किंग की जाती है कि हमारी इतनी यहाँ फुटिंग आएगी और एक कॉलम हमारा इस जगह पे आके। मार्किंग करने के बाद हम क्या करते हैं, जो आ, फुटिंग होती है उसका सरिया बांधा जाता है, जो नीचे वाली जाली होती है। तो दस एम एम मेन बार रखा जाता है मोस्टली और आठ एम एम हमारा उस पर डिस्ट्रीब्यूशन। बाकी डिपेंड होता है डिज़ाइन पे, आर्किटेक्ट जो कहता है वो आपको फॉलो अप करना पड़ता है और स्पेसिंग रखी जाती है डेढ़ सौ एम एम की। ये हो गया। और मेन चीज़ आपको फुटिंग के दौरान क्या करना है, उसमें कवर प्रोवाइड करोगे, पचहत्तर एम एम का नीचे आपको कवर प्रोवाइड करना ही करना है। वो आप यू पी वी सी का कवर प्रोवाइड कर सकते हो, कंक्रीट का कवर प्रोवाइड कर सकते हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपका नीचे कवर होगा, नहीं तो सरिया मिट्टी के साथ टच होगा तो वो डिटोराइड होकर ख़राब हो सकता है। तो दूसरी चीज़, जब फुटिंग आपको प्रोवाइड करनी होती है तो फुटिंग आपको ध्यान देना है, तीन टाइप की फुटिंग हम प्रोवाइड करते हैं। ट्रेपेजोइडल फुटिंग हो गई, आप प्लेन हो गई, फिर जो हमारी स्टेप्ड फुटिंग होती है। तो मैं प्रेफर करूंगा आप सबको क्या करना है, जो हमारी ट्रेपेजोइडल फुटिंग होती है वो आपको मेनली प्रोवाइड करनी है। ट्रेपेजोइडल फुटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, वो प्रॉपर से लोड डिस्ट्रीब्यूट करती है और एक अच्छी फुटिंग उसको हम कह सकते हैं। तो उसके बाद क्या करते हैं, जो हमको कॉलम का सरिया वहीं से खड़ा करना होता है, तो जो मार्किंग होती है वहाँ पर जो कॉलम का सरिया खड़ा किया जाएगा उसमें गलती की की जाती है उसमें एल प्रोवाइड नहीं किया जाता। जो नीचे सरिये के एल या डेवलपमेंट लेंथ उसको बोल सकते हैं, वो आपको एल मिनिमम तीन सौ एम एम प्रोवाइड करना ही करना है, ये चीज़ ध्यान रखना। जो स्टील खड़ा किया जाता है उसका प्रॉपर से प्लम बॉब उसको देखना है वो वर्टिकल खड़ा है नहीं खड़ा है। कंक्रीटिंग के दौरान, कंक्रीटिंग के बाद उसको देखना है कि वर्टिकल है कि नहीं। और जो स्टील खड़ा करोगे उसका वो आपका अल्टरनेट होना चाहिए, ऊपर नीचे होना चाहिए। और आपको हमेशा ध्यान देते रहना है जब भी आपकी कंस्ट्रक्शन चल रही है कि आपका काम कंटिन्यूटी में चलना चाहिए, तो खर्चा डिक्रीज होता है और आपका खर्चा बचता है। तो ये चीज़ भी आपको साथ साथ में ध्यान रखते जाना। ये हो गया हमारे सात स्टेप। अभी हम बढ़ते हैं आठवें स्टेप की तरफ। आठवां स्टेप है हमारा क्या होता है, शटरिंग की जाती है। जो हमारी फुटिंग होती है उसकी हम करते हैं शटरिंग या कॉलम की शटरिंग करते हैं। तो फुटिंग की शटरिंग में आपको क्या करना है, जो शटरिंग मटेरियल यूज़ करना है उसको प्रॉपर से ऑयलिंग कर लेनी है, क्योंकि अगर प्रॉपर से ऑयलिंग नहीं करेंगे तो कंक्रीट क्या होगा, वो शटरिंग से चिपका रहेगा और वहाँ हमारा हनी कॉम या गंजा जिसे बोलते हैं, मतलब वॉइड्स रह जाते हैं कंक्रीट में, वो निकलता है, तो वो आपको कभी नहीं निकलने देना है। दूसरा, जो आपकी शटरिंग होगी उसकी प्रॉपर से प्लम बॉम्ब उसको मतलब प्रॉपर से साउल करना है। जो कंक्रीट किया जाएगा, जब हमारी शटरिंग हो गई तो उसमें हमारा कंक्रीट होता है, तो कंक्रीट में आपको वाइब्रेटर यूज़ करना है और देखना है शटरिंग में से कोई स्लरी तो नहीं निकल रही। ये सब चीज़ें आपको चेक करनी होती हैं। कब, जब आपकी शटरिंग होती है। तो एक बार ये हो गया, उसके बाद हमारी जब फुटिंग कंप्लीट सब कास्टिंग हो जाती है, उसके बाद हमारा स्टार्टर किया जाता है कॉलम का। कॉलम का स्टार्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। कॉलम के स्टार्टर के बाद हमारा कॉलम कास्ट कर दिया जाता है, ठीक है। कॉलम कास्ट हो गया, हम ऊपर लेवल तक आ जाते हैं जहाँ हमारा ग्राउंड लेवल होता है, मतलब जो भी है। तो उसके बाद नौवां स्टेप जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। नाइन्थ स्टेप क्या होता है, जो फिलिंग होती है हमारी मूरम की, मतलब जो हमने देखो एक्सकवेशन की होती है फुटिंग के लिए, तीन चार फुट नीचे गए हैं या प्लिंथ बीम के लिए, तो वहाँ पे हमें मिट्टी डालनी पड़ती है। तो उस दौरान आपको क्या करना है, वो मिट्टी कभी नहीं डालनी है जो आपने एक्सकवेट करके निकाली है। अगर अच्छी मिट्टी है, मतलब आपको हमेशा याद ध्यान देना है जो नॉन कोहेसिव सॉइल होती है, मतलब मूरम होगी या जो जिसमें ग्रेडी मिट्टी होती है, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, ये मिट्टी कभी भी फिलिंग में यूज़ नहीं करनी है। मूरम यूज़ करनी है, उसकी प्रॉपर से कंपैक्शन करनी है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, प्रॉपर से कंपैक्शन कैसे करनी है आपको उसकी, उसको मिट्टी को जब फिल कर दिया उसमें तो उसकी कंपैक्शन करनी है आपको, फ्लडिंग कर देनी है, मतलब एक पूरा टैंकर भर के पानी डाल देना है उसमें, ठीक है, पूरे एरिया में। तो दूसरे दिन उसको प्रॉपर से हैमर से या रोलर से उसकी कंपैक्शन करनी है। अगर पॉसिबल है तो आप सैंड रिप्लेसमेंट टेस्ट करिए कि आपकी प्रॉपर कंपैक्शन हुई है नहीं हुई। अगर वो प्रॉपर कंपैक्शन नहीं हुई हो, बाद में क्या होता है, सेटलमेंट होती है और क्या आपकी मिट्टी नीचे बैठती है, कहीं से पानी घुसता है, तो आपके घर में क्रैक्स आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ये नौ स्टेप हो गए। दसवां स्टेप जो हमारी कंस्ट्रक्शन में होता है वो होता है प्लिंथ बीम।
तो प्लिंथ बीम में क्या ध्यान देना है, जब भी प्लिंथ बीम आपको प्रोवाइड करना है तो हाइट उसकी क्लियर कर लेनी है कि रोड से आपको प्लिंथ बीम की हाइट कितनी रखनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ग्रेड कौन सा यूज़ करना है कंक्रीट, क्योंकि पूरा लोड दीवारों का, कॉलम का, स्लैब का, मतलब प्लिंथ बीम पे कुछ आने वाला है लोड, तो ग्रेड आपको मेंशन कर लेना है कि एम ट्वेंटी ग्रेड से कम ग्रेड आपको हमेशा कभी उसमें यूज़ करना ही नहीं है, एम ट्वेंटी ग्रेड से ज़्यादा ही करना है। बाकी आपको आर्किटेक्ट जो आपका रहेगा या सिविल इंजीनियर रहेगा वो आपको बता देगा स्टील कौन से ग्रेड का यूज़ करना है, स्टील कैसे प्रोवाइड करना है, वाइब्रेटर कंक्रीटिंग के दौरान यूज़ करना है, साइज़ क्या रखना है प्लिंथ बीम का, और ये सब चीज़ें आपको ध्यान देनी होती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जो लैब वगैरह होते हैं स्टील बाइंडिंग के दौरान, लैप हो गए, डेवलपमेंट लेंथ हो गई, जो जॉइंट्स होते हैं मतलब कॉलम और बीम का, वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। वहाँ पे आपको जो सरिया है एल शेप का प्रोवाइड करना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये आपको फॉलो अप करनी करनी होती है। दस स्टेप हो गए। ग्यारहवां स्टेप जो हमारी कंस्ट्रक्शन में रहता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है A T T, anti termite treatment जो होता है। क्या होता है, जो दीमक वगैरह होते हैं वो आपकी मिट्टी में अंदर आ, कुछ डिट्रॉइट कर सकते हैं, मिट्टी खा के खोखली बना सकते हैं, तो आपकी सेटलमेंट के चांसेस काफ़ी होते हैं। वही मतलब फुटिंग नीचे बैठ जाएगी या प्लिंथ बीम, तो ऊपर काफ़ी असर पड़ता है उसका, क्रैक्स वगैरह होते हैं जहाँ अंदर सांप वगैरह निकलते हैं, ये सब चीज़ें बाद में नहीं दिखे आपको, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, एंटी टर्माइट ट्रीटमेंट होता है। इसको ज़्यादा कॉस्टली नहीं होता, सस्ता प्रोसेस होता है। ये आपको ए टी टी मस्ट करवाना चाहिए आप जहाँ भी घर की कंस्ट्रक्शन करवा रहे हो। क्लियर यहाँ तक हो गया। फिर जो हमारा बारहवां स्टेप रहता है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, वो रहता है D P C, damp proof course. Damp proof course बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आपके घर में पपड़ी बनती है दीवारों पे, सीलन लगती है कि आपने देखा होगा नीचे से जो हमारा फ्लोर होता है वहाँ से तीन फुट पे या एक मीटर पे क्या होता है, डैम्पनेस आती है या पपड़ी बन के निकलने लग पड़ता है। वो इसी का कारण होता है। नीचे से क्या होता है, जो ब्रिक होती है, ईंट होती है, वो नीचे से स्लाब लेती है, मतलब नीचे से पानी मॉइस्चर को सोखती है और ऊपर जो प्लास्टर होता है वो बाहर उसको दिखता है, पपड़ी बनकर निकलने लगता है। उसको पहले ही आपको सही कर लेना है। आपको क्या करना है, जो प्लिंथ बीम होता है आपका, वहाँ पे आपको क्या करनी है, एक दो इंच या तीन इंच का कंक्रीट का आपको एक लेयर डाल देनी है पूरे प्लिंथ बीम पे, और उसमें वाटर प्रूफिंग का एजेंट डाल देना है। उसके ऊपर जैसे ही वो डाल दिया, उसके ऊपर डॉक्टर फिक्स की बिटुमिन का एक रोल आता है, मतलब वो आपको पेंट करवा देना है फुटिंग के साइड में, मतलब आपकी ब्रिक को कहीं से भी मिट्टी नहीं लगनी चाहिए, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। जो तेरहवां स्टेप होता है वो होता है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट। इसमें आपको क्या करना होता है, इसमें जो भी सैनिटरी की पाइप्स होती है, मतलब पीवी जो हमारा सीवेज की पाइप होगी, पानी की पाइप होगी, जो मेन पाइप होती है मैन होल की वगैरह, ये आपको पहले डाल देनी होती है। आप इसमें कंक्रीट की यूज़ कर सकते हो, पीवीसी, यूपीवीसी और एमएस की पाइप आपको कभी नहीं यूज़ करनी है, ये हमेशा ध्यान रखना है। तो मैं कहूँगा यूपीवीसी की जो पाइप होती है वो आपको डाल देनी है बाहर की तरफ, और उसके बाद ग्रेड स्लैब जो होती है हमारी कर दी। तेरह स्टेप हो गए। चौदहवां स्टेप जो रहता है फोर्टीन, बहुत इंपॉर्टेंट रहता है।
जैसे हम ब्रिक वर्क स्टार्ट करते हैं, साथ में हमें कॉलम की कास्टिंग उस पर करनी पड़ती है। तो ये इसमें एक चीज़ होती है कि दोनों को साथ साथ में लेके आप चल सकते हो, कॉलम और ब्रिक वर्क को दोनों को साथ साथ में कास्टिंग करके जाओ, या आप पहले कॉलम की कास्टिंग कर लो उसके बाद ब्रिक वर्क करो, ये आप पे डिपेंड होता है। दोनों प्रोसेस सही है मेरे ख्याल में। टेक्निकली अगर हम देखें तो ये प्रोसेस होता है फ्रेम स्ट्रक्चर में कि पहले कॉलम को कास्ट कर दिया जाता है, उसके बाद ब्रिक वर्क, उसके बाद स्लैब उसमें की जाती है। तो आप पे डिपेंड होता है। लेकिन इसमें आपको एक टिप दे दूं, जो भी जॉइंट्स होते हैं ब्रिक वर्क या कंक्रीट के या कॉलम के बोल लो, उसमें आपको वायर मैश या मुर्गा जाली जिसे बोलते हैं वो आपको यूज़ कर लेनी है प्लास्टर से पहले। ये एक टिप आपके लिए रही। फिफ्टीन स्टेप जो रहता है उसी दौरान आपको क्या फिक्स करने पड़ते हैं, डोर और विंडोज़ जो होती हैं उनके फ्रेम। तो ये आप चूज़ कर लेना, आपको डोर विंडो किस कौन से वुड वुड के फ्रेम आप यूज़ कर सकते हो, एम एस के फ्रेम, ग्रेनाइट के, एल्यूमिनियम के, स्टील के, जो भी फ्रेम आपको सही लगते हैं वो आपको यूज़ करना चाहिए। लकड़ी के करते हैं तो वास्तु के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा शुभ वो रहता है, तो आप लकड़ी की तरफ जा सकते हो। बाकी चीप सस्ते तरीके से करना है तो एम एस के फ्रेम आप चूज़ कर सकते हो। सिक्सटीन स्टेप जो हमारा रहता है वो होता है हमारे बीम की कास्टिंग। देखो जैसे जैसे हमारा फ्रेम सेट हो रहे हैं, ब्रिक वर्क हो रहा है, तो उसी दौरान हमें जो कंक्रीट के बैंड होते हैं, चार पाँच इंच का बैंड रहता है, वो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, वो प्रोवाइड करना होता है। ऊपर हमें जो लिंटल होते हैं या टाई बीम भी आप बोल लो, तो वो हमें प्रॉपर प्रोवाइड करना है। उसके बाद हमारा ऊपर स्लैब बीम होता है, बीम की कास्टिंग की भी हमें साथ साथ में करनी होती है। उसमें हमें सरिया, कंक्रीटिंग के दौरान वाइब्रेशन, एंकरेज लेंथ, ये सब चीज़ें ध्यान देनी है, ये आपको ध्यान देनी होती है। ये आपके ड्राइंग पे भी मेंशन होता है और एक आपको ध्यान भी रखना है। उसके बाद हमारा सेवनटीन स्टेप जो रहता है वो रहता है हमारी स्लैब की शटरिंग। हमने वहाँ तक पहुँच के स्लैब की शटरिंग में आपको ध्यान देना है। आपने पहले ही कॉन्ट्रैक्टर से या खुद ही ध्यान रखना है कि आपको प्लाईवुड की शटरिंग करवानी है या एम एस की प्लेट की या प्लैंक की, ये तीन चीज़ें होती हैं मोस्टली। तो सबसे अच्छी रहती है प्लाईवुड की शटरिंग करवाओगे तो सरफेस काफ़ी ज़्यादा अच्छा निकलता है। लेकिन मैं कहूँगा एम एस प्लेट की करवाइए, काफ़ी ज़्यादा अच्छी मिलती है, और प्लैंक की मत करवाइए क्योंकि उसमें से स्लरी लीकेज रहती है। एम एस प्लेट जो रहती है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहती है। लेकिन एम एस प्लेट जब आप लगाओगे उसमें आपको प्रॉपर से ऑयलिंग कर लेनी है, टेपिंग कर लेनी है, ग्रीसिंग कर लेनी है, ये प्रोसेस रहता है। फिर उसके बाद अठारह स्टेप जो रहता है स्लैब की रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड की जाती है। तो स्लैब की जो रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड करनी है वो आपको देख लेना है। बाकी आपकी ड्राइंग पे भी मेंशन होता है कि मेन बार जो रहेगा वो दस एम एम का रहेगा, डिस्ट्रीब्यूशन बार जो रहेगा आठ एम एम का रहेगा, तो वो उस पर पहले से मेंशन होगा। अभी जो नेक्स्ट स्टेप हमारा होता है वो हो गया हमारा इलेक्ट्रिक पाइप्स जो होती हैं स्लैब पे, वो आपको प्रॉपर से प्रोवाइड करनी है। जहाँ पे फॉल सीलिंग आने वाली है वहाँ पे आपको इलेक्ट्रिक पाइप की ज़रूरत नहीं होती है कि आप स्लैब में प्रोवाइड करो, क्योंकि वहाँ पे आपकी फॉल सीलिंग में ही लाइट जाती है। तो आपको डिसाइड कर लेना है कि कहाँ कहाँ आपको फॉल सीलिंग करवानी है, कौन सी फॉल सीलिंग करवानी है, ये चीज़ें भी आपको करनी है। और पाइप जो प्रोवाइड करोगे अच्छी कंपनी की करनी है। फ़ैन के जो बॉक्सेज रहते हैं वो आपको देख लेने हैं, नीचे से प्रॉपर पैक होगी होंगी, बाद में उसमें कंक्रीट भरना जाए।
तो ये हो गया। फिर नेक्स्ट स्टेप जो रहता है वो रहता है आर सी सी स्लैब की कास्टिंग। तो कास्टिंग के दौरान आपको क्या करना है, जो आपके वाइब्रेटर्स वगैरह होंगे वो प्रॉपर से अच्छे वाइब्रेटर यूज़ किए गए हैं। एम ट्वेंटी का ग्रेड, मिनिमम ग्रेड आपको यूज़ करना होता है। स्लैब की थिकनेस देख लेनी है कि छः इंच है कि नहीं, स्लोप पानी जहाँ से पानी नीचे जाना है वो आपको देख लेना है। कोई सेटलमेंट नहीं हो शटरिंग की कंक्रीटिंग के दौरान, वो भी चेक करते रहना है क्योंकि क्रैक्स आपकी स्लैब में आ सकते हैं। नेक्स्ट जो स्टेप रहता है, जैसे हमारी आर सी सी स्लैब हो जाती है उसके बाद हमें ध्यान देना होता है क्यूरिंग का, हमें तराई करनी पड़ती है। तो उसमें आप पाइप से तराई कर सकते हो, पाउंडिंग सिस्टम से कर सकते हो। तो ये चीज़ें आपको चेक करनी है और दस दिन तक आपको मिनिमम क्यूरिंग करनी है। और उसी दौरान आप अपनी पैरापिट वॉल भी बनवा सकते हो, जहाँ आए आप शटरिंग खुलने के बाद भी बना सकते हो। ये आप पे डिपेंड होता है कि पैरापिट वॉल कब करनी है। एक बार हमारी आ, सब हो गया, क्यूरिंग हो गई, डी शटरिंग हो गई, हमने शटरिंग खोल दी, मतलब चौदह दिन के बाद या इक्कीस दिन के बाद हमने अपनी स्लैब की शटरिंग निकाल दी। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप हमारा रहता है वो रहता है हमारा सैनिटरी पाइप्स प्रोवाइड करने का। जो भी हमारी सैनिटरी पाइप्स होंगी आप उसमें पी वी सी की प्रोवाइड कर सकते हो, यू पी वी सी की प्रोवाइड कर सकते हो, क्योंकि सीट्स आजकल नई नई जो हमारी सैनिटरी सीट है वो नई टेक्नोलॉजी की आ रही हैं, कुछ वॉल माउंटेड होती हैं, कुछ नीचे लगती हैं, तो आपको उसी हिसाब से अपनी फिटिंग करवानी होती है पाइप की, कहाँ कहाँ आपको नल नल चाहिए, किचन में कहाँ चाहिए, सब चीज़ें आपको डिसाइड करके सैनिटरी करवा लेनी है। फिर उसी दौरान आपको इलेक्ट्रिक की जरी डलवानी होती है, वहाँ कहाँ कहाँ स्विच आना चाहिए, कौन कौन सी स्विच आपको चाहिए। आपको एक ऑब ऑप्टिमेशन आया आजकल कि ऑटोमेटिक लाइट्स ऑन ऑफ होती हैं, तो वो सिस्टम भी आप रखवा सकते हो, वो पहले आपको करवाना पड़ेगा। ए सी की लाइन्स आपकी आ गई, केबल वगैरह, फिर आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। और आपकी जो ऊपर की सीलिंग की लाइट होगी वो अगर आप फॉल सीलिंग करवाने वाले हो तो वो बाद में होगी, फॉल सीलिंग के दौरान ये सब चीज़ें आपको चेक कर लेनी है। नेक्स्ट जो स्टेप रहता है हमारा वो रहता है प्लास्टर का। तो इसके बाद हमारा प्लास्टर किया जाता है, बाहर से प्लास्टर होगा हमारा बीस एम एम मिनिमम का और अंदर से प्लास्टर होगा हमारा बारह एम एम का। और प्लास्टर के दौरान ही आप चूज़ कर सकते हो, कई लोग क्या करते हैं जो पी वी सी के पैनल्स आजकल चल रहे हैं तो आप पी वी सी के पैनल्स भी लगा सकते हो, तो उसमें वहाँ प्लास्टर की ज़रूरत तो नहीं होती, लेकिन आप प्लास्टर करवा थोड़ा प्लास्टर करवा के पी वी सी पैनल्स लगवा सकते हो, टाइल्स लगवा सकते हो। और प्लास्टर के दौरान आपको क्या ध्यान रखना है, जो आपकी रेशो रहेगी वो वन रेशो सिक्स या वन रेशो फोर रहेगी, ये अभी आपको ध्यान देना है। आप जो सीमेंट यूज़ कर रहे हो वो प्लास्टर की आपको पी पी सी सीमेंट यूज़ करना है, प्रॉपर से क्यूरिंग उसकी हो, और प्लास्टर के दौरान क्लीनिंग होनी चाहिए, मतलब जो आपके स्विचेस आ रहे हैं उसमें कोई प्लास्टर नहीं घुस रहा है, जो फ्रेम्स लगे हैं विंडो के डोर के उसमें कोई प्लास्टर नहीं, वो पहले साफ करवा लेना है। अगर पहले प्रॉपर से सॉल्व नहीं करवाया तो वहाँ वो काफ़ी ज़्यादा लेबर उसमें लग सकती है आपकी। नेक्स्ट स्टेप जो रहता है वो रहता है फ्लोरिंग का हमारा आ गया। जो फ्लोरिंग में क्या आपको देखना है, आप Tile Tile चूज़ कर सकते हो, मार्बल चूज़ कर सकते हो, क्योंकि Tile भी काफ़ी क्वालिटी की आज आजकल आ रही है, मार्बल भी चूज़ कर सकते हो, वो आप पे डिपेंड होता है। ये जो भी मैं बता रहा हूँ आप पे डिपेंड होता है। इन पे ब्रीफली मैंने वीडियोस अलग से बनाई है, वो आप वहाँ से चूज़ कर सकते हो कि Tile क्यों लेनी है, मार्बल क्यों लेनी है, जो भी मैंने पहले चीज़ बताई कि आप चूज़ कर सकते हो, उन पर मैंने ब्रीफली वीडियो बनाई है, वो आपको ज़रूर देखनी है।
जब आपकी टाइलिंग हो रही है या मार्बल हो रहा है उसमें आपको चेकिंग प्रॉपर करनी है, जॉइंट्स प्रॉपर से मिल रहा है, ये सब चीज़ें आपको चूज़ करनी है। सीमेंट यूज चूज़ कर रहे हो उसमें पी पी सी सीमेंट आपको चूज़ करना चाहिए, ये चेक करना है आपको। नेक्स्ट जो स्टेप हमारा रहता है वो रहता है हमारा डोर फिक्सिंग का या विंडो। हमारे फ्रेम पहले लग चुके थे तो हमें उसमें डोर और विंडो लगाने होते हैं। उस पर आप देख सकते हो कौन से डिज़ाइन के डोर लगवाने हैं, जाली वाले डोर आपके हो गए, फ्लश डोर आप लगा सकते हो। वुड आपको देख लेनी है कौन सी कंपनी के कौन सी अच्छी वुड है, आ, इस पर भी वीडियो है कि कौन सी आप वुड तुनु की यूज़ कर सकते हो, देवदार, शीशम या जो भी आपको वुड यूज़ करनी है वो आपको करना है। उसी दौरान आप अपने वार्डरोब, किचन की ये सब आप कर सकते हो। फिर नेक्स्ट स्टेप जो हमारा रहता है वो रहता है मिरर फिक्सिंग का। जो आपने खिड़कियाँ लगाई हैं, विंडो लगाई हैं, डोर लगाई हैं, उसमें जो मिरर किया जाता है फिक्स उसका रहता है, तो वो आपको ध्यान देना है। फिर अगला स्टेप जो रहता है वो रहता है आपका किसका, जो भी आपके स्विच वगैरह हैं, इलेक्ट्रिकल की आइटम है, वो आपको फिक्सिंग करवानी है। तो इलेक्ट्रिक की आइटम आपको स्विच देख लेना है और वीडियोस आने वाली हैं कि कौन कौन सी कंपनी के कैसे अच्छी है, ये सब चीज़ें आपको चेक करनी है। नेक्स्ट स्टेप जो रहता है, जो आपकी सैनिटरी की फिटिंग होती है, बाथरूम की हो गई, पूरे नलके वगैरह कौन से जैगुआर के आपको लगाने हैं, सोमानी के लगाने हैं, तो वो आप डिसाइड कर सकते हो कौन सी कंपनी आपके लिए अच्छी होती है और आप अच्छे से हमारे चैनल की वीडियोस देख के भी डिसाइड कर सकते हो। नेक्स्ट स्टेप जो रहता है घर की कंस्ट्रक्शन का, वो रहता है पुट्टी लगाने का। तो आपको पुट्टी कौन सी करनी है, पेंटिंग कौन सी करनी है, कौन सी एशियन की पुट्टी यूज़ करनी है, तो इस पर भी वीडियो है पुट्टी के दौरान क्या क्या चीज़ें आपको चेक करनी है, तो ये स्टेप हमारा रहता है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप रहता है इंटीरियर डिज़ाइन करने का। बेड वगैरह हो गए हमारे, फर्नीचर, चेयर, टीवी कहाँ आएगा, ये सब चीज़ें। बाकी अगर हम बात करें ये चीज़ें कहाँ से भी डिसाइड हो सकती हैं, आपका जो आर्किटेक्ट ने आपको ड्राइंग दी है उसमें थ्री डी व्यूज़ भी आते हैं, उसमें इंटीरियर सेट भी किया जाता है, तो उससे भी आप डिसाइड करवा सकते हो। उसके बाद लास्ट ऑप्शन हमारा जो होता है वो रेलिंग आ गई स्टेयरकेस की। तो ये स्टेप रहते हैं मोस्टली घर की कंस्ट्रक्शन जब की जाती है तो ये स्टेप रहते हैं। तो I hope आपको आइडिया लगा होगा। वीडियो थोड़ी लंबी हो गई लेकिन मज़ा भी आया होगा देख के। जो जो चीज़ें बताई हैं इनको फॉलो करिए, घर की कंस्ट्रक्शन अच्छी भी होगी और सेफ भी होगी। और इन पे ब्रीफली वीडियो आपको देखनी है, कहाँ पे हमारी प्ले लिस्ट है, हर चीज़ पे अलग अलग प्ले लिस्ट हमने बनाई हुई है, वहाँ पे देखो। और इसके रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन होता है तो कमेंट करो। बाकी वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना। Thank you guys.